hello friends, स्वागत है आप सभी एक नए video में। कैसे हैं आप लोग? होप करता हूँ लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, aaj ki video mai हम review करने वाले हैं बजाज की discover 150 cc की। जैसा कि दोस्तों आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, दोस्तों ये बाइक काफ़ी ज़्यादा पुरानी बाइक है, तो aaj ki video में इसकी हम review करेंगे। friends, आज भी दोस्तों किसके किसके पास ये बाइक जो है अवेलेबल है, तो दोस्तों जिसके पास अवेलेबल है वो वो भाई comment बॉक्स में comment करके ज़रूर बताएं। friends, aaj ki video में आपको बताऊंगा क्या इसकी स्पेसिफिकेशन है, उस टाइम पर दोस्तों ये बाइक जो है कितने प्राइस में आपको मिलती थी। friends, video को बिना स्किप करे तक जरूर देखना। एक एक डिटेल्स के बारे में दोस्तों मैं आपको जो है इसकी जो है जानकारी शेयर करूंगा, तो video को अंत तक जरूर देखना। और जो भी लोग चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आइए दोस्तों टाइम ना वेस्ट करते हुए हम शुरू करते हैं video को। तो आइए दोस्तों बात करते हैं इसके फ्रंट व्यू के बारे में। यहाँ पर आपको बजाज डिस्कवर के यहाँ पर आपको स्टिकर मिल जाता था, देख सकते हैं। फ्रंट में आपको दो पायलट लैंप मिलता था, इसमें आपको बल्ब मिलता था और इसमें आपको 35 वाट का हेलोजन हेडलैम्प मिलता था, आप देख सकते हैं। दोस्तों इसमें आपको जो इंडिकेटर मिलता है दोस्तों आपको आज भी बजाज की बाइक में देखने को मिलता है। इसमें आपको फ्लेक्सिबल इंडिकेटर मिलता था, फ्रंट में टेलीस्कोपिक का सस्पेंशन मिल जाता था। और बात करते हैं इसके फ्रंट टायर के बारे में, तो यहाँ पर आपको दो पचहत्तर का इसमें आपको टायर मिलता था, ट्यूब टायर सेवनटीन इंच के अलॉय व्हील के साथ। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक मिलती थी, डिस्क ब्रेक का साइज था दोस्तों दोस्तों दो सौ चालीस एम एम। और यहाँ पर आपको दोस्तों इस तरीके का इसमें आपको हैंडल बार देखने को मिलता था। यहाँ पर आपको बजाज डिस्कवर की यहाँ पर आपको बैजिंग मिल जाती थी, आप देख सकते हैं। और दोस्तों इसमें आपको ब्लैक और ब्लू कलर का दोस्तों जो है स्टिकर आपको देखने को मिलता था। इस तरीके का दोस्तों इसमें आपको जो है मीटर कंसोल मिलता था। इसमें आपको फुल्ली जो है एनालॉग मीटर देखने को मिलता था। दोस्तों अब ये मीटर जो है ख़राब हो चुका है और दोस्तों ये मीटर जो है टूट भी चुका है, जिसकी बाइक है दोस्तों उन्होंने इसे रिपेयर नहीं कराया है। इस तरीके का इसमें आपको स्विचेस कंट्रोल देखने को मिलते थे। और friends यहाँ पर आपको passing switch, low beam high beam का स्विच, यहाँ पर आपको इंडिकेटर और हॉर्न का स्विच मिलता था। यहाँ पर आपको जो इंजन किल स्विच मिलता था। और यहाँ पर आपको D R L on off का स्विच, यहाँ पर नीचे की साइड आपको सेल्फ स्टार्ट का स्विच मिलता था। दोस्तों इस बाइक में आपको जो फुल टैंक कैपेसिटी मिलती थी वो मिलती थी आपको नाइन लीटर की। और friends इस बाइक में यहाँ पर आपको जो है काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल सीट मिलती थी। इसमें आपको सीट हाइट मिलती थी आठ सौ एम एम की। इस तरीके का इसमें आपको ग्रैब हैंडल मिल जाता था। दोस्तों इस तरीके की इसमें आपको जो है टेल लाइट मिलती थी, इसमें आपको एलईडी टेल लाइट मिलती थी शुरू से ही। और friends यहाँ पर आपको एक सौ पचासी की आपको बैजिंग मिल जाती थी। बात करते हैं इसके रियर ब्रेक के बारे में, इसमें आपको रियर में ड्रम ब्रेक मिलता था एक सौ तीस एम एम का। और friends यहाँ पर आपको इस तरीके से इसमें आपको एग्जॉस्ट मिल जाता था। दोस्तों इसमें आपको जो है इस तरीके का एग्जॉस्ट मिलता था। बात करते हैं रियर सस्पेंशन के बारे में, तो रियर में आपको जो है नाइट्रॉक्स गैस फील्ड का इसमें आपको जो सस्पेंशन मिलता था। और friends इस तरीके का इसमें आपको दोस्तों इंजन मिलता था। बात करते हैं इसके इंजन के बारे में, तो friends इसमें आपको जो है एक सौ पचास सीसी का सिंगल सिलेंडर का इसमें आपको एयर कूल्ड का इंजन मिलता था। इसमें आपको पावर मिलती थी तेरह बी एच पी की एट the rate सात हज़ार पाँच सौ आर पी एम पर। और मैक्सिमम टॉर्क मिलता है इसमें आपको थर्टी न्यूटन मीटर का।
friends उस टाइम से लेकर आज भी दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा लोगों की जो है फेवरेट बाइक है। और दोस्तों जो है इसे बजाज ने जो है डिसकंटिन्यू कर दिया, लेकिन दोस्तों ये बाइक दोस्तों जो बी एस फोर में भी आपको देखने को मिलती थी। दोस्तों ये बाइक जो काफ़ी ज़्यादा सेल होती थी। और friends यहाँ पर आपको इसमें कार्बोरेटर सिस्टम देखने को मिलता था। इसमें आपको दोस्तों जो है अब आपको बजाज की बाइक में एक सौ पचास सीसी के इंजन में जो है कार्बोरेटर सिस्टम देखने को नहीं मिलता है। अब आपको उसमें जो है फ्यूल इंजेक्टेड दोस्तों जो है एफ आई सिस्टम दे दिया गया है। और यहाँ पर आपको दोस्तों ओपन चैन सेट इसमें आपको देखने को मिलता था। इसमें आपको फाइबर बोर्ड के साथ हाफ चैन कवर देखने को मिलती थी। यहाँ पर आपको 150 की जो है बैजिंग मिल जाती थी स्टिकरिंग में। तो दोस्तों ओवरऑल दोस्तों ये बाइक बहुत ही ज़्यादा अच्छी थी उस टाइम पर। friends उस टाइम पर ये बाइक जो है आराम से ऑन रोड आपको साठ से पैंसठ हज़ार रुपये में देखने को मिलती थी। लेकिन दोस्तों आज ये बाइक दोस्तों जो आपको साठ से पैंसठ हज़ार रुपये में आपको सौ सीसी की बाइक भी नहीं मिलेगी। दोस्तों उस टाइम पर आपको दोस्तों साठ से पैंसठ हज़ार रुपये में एक सौ पचास सीसी की दोस्तों जो बाइक मिलती थी। और friends आपको दोस्तों जो है सौ सीसी की बाइक भी आपको जो है नाइन्टी नाइन्टी से नाइन्टी फाइव थाउजेंड तक देखने को मिलती है, क्योंकि दोस्तों काफ़ी ज़्यादा प्राइस जो है बढ़ चुकी है बाइकों की है। तो friends होप करता हूँ सभी लोगों को video अच्छी लगी होगी। अगर video अच्छी लगी है तो video को लाइक करें। दोस्तों किस किस के पास भी ये बाइक अवेलेबल है दोस्तों भाई comment बॉक्स में comment करके ज़रूर बताएं। और दोस्तों क्या कंडीशन है बाइक की वो भी दोस्तों comment बॉक्स में comment ज़रूर करें। तो दोस्तों बात करते हैं इस बाइक के कर्व वेट के बारे में। इसमें आपको इसका कर्व वेट मिलता था 121 किलोग्राम। दोस्तों इसमें आपको जो है कर्व वेट इसका कम मिलता था, जिसकी वजह से इस बाइक में आपको काफ़ी अच्छी खासी एवरेज मिलती थी। इसमें आपको आराम से साठ से पैंसठ किलोमीटर की इसमें आपको जो है एवरेज मिलती थी। और दोस्तों इसमें आपको लेंथ मिलती थी उन्नीस सौ निन्यानवे एम एम की। इसमें आपको ओवरऑल विड्थ मिलती थी सात सौ सत्तर एम एम की। दोस्तों इसका जो व्हील बेस था वो था तेरह सौ पाँच एम एम। इसमें आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिलती थी एक सौ पैंसठ एम एम की। तो friends इसमें आपको काफ़ी अच्छी एवरेज मिलती थी, काफ़ी अच्छी बाइक थी ये। दोस्तों किस किस के पास ये बाइक अभी भी अवेलेबल है comment बॉक्स में comment करके ज़रूर बताएं। और friends video को एंड तक देखने धन्यवाद। मिलेंगे आपसे ऐसे किसी नेक्स्ट video के साथ। Thank you so much.